हेलो दोस्तों नमस्कार अपने इस यूटूब चैनल पे मैं आप सभी लोग का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज के इस वीडियो की सुरुवात करते हैं तो आज हम सभी लोग के मन में यह था कि अधर दर विडियो में देखेंगे तो चलिए दोस्तो वीडियो की शुरुआत करते हैं बिना टाइम गवाय हुए लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करिए, सेर करिए और साथ ही पैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए तो दोस्तो सबसे पहले सुरुआत करते हैं टीचिंग रिलेटेड लोड से कि जो भी असिस्टेंट प्रोफेसर या फिर लेक्चरर होंगे यहां पर हम फोकस करेंगे लेक्चरर उस पर लेक्चरर जो होते हैं उनके पर टीचिंग लो सबसे पहला काम तो दोस्तों है इंचार्ज आफ लैब आप देख सकते हैं कि हर जो कि हम लोग पॉलिटेक्निक में या पॉलिटेक्निक लेक्चरर या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर की बात कर रहे हैं वो भी बीटे कॉलेजेज में तो लैब्स होते हैं प्रेक्टिकल लैब्स होंगे और हर लैब का कोई एक टीचर ही जो है यह लेक्चरर या असिस् स्टॉक रजिश्टर की आपके लैब में कौन-कौन से एक्विपमेंट है उनका प्रॉपर तरीके से आपको मेंटिनेंस करना है साथ ही साथ में दूसरा काम आप देख सकते हैं यहां पर मैं लिखा प्रोक्यूर्मेंट ऑफ एक्विपमेंट टाइम टाइम समय समय पर अगर आपको लगता है कि कुछ चीजों को खरिदारी करनी है तो खरिदने के लिए भी आपको प्रोक्यूर्मेंट भी आप ही को करना है प्रोसेस आपको इनिसियेट करना है उसको अपनी तरफ से रिक्विपमेंट बना के ऑफिस में समिट करना है प्रिंसिपल को देना है अप्र ये डिवाइसे जब काम की नहीं रहे इनको इनको हटाया जा लैब से तो फिर उसको जब कंडम कर लेंगे तो स्टॉक रेजिस्टर से अटाना भी पड़ता है और साथ ही साथ में अगर कोई नया चीज आप खरीद रहे हैं या मेंटेन करा रहे हैं लैब के सामान को तो सेंड जोस्तों यह तो काम रहा जब आप किसी भी एक या दो लैब के इंचार्ज बन जाते हैं और लैब भी कई बार कम सकम एक तो मिलता ही है सबी टीचर्श को कई बार दो दो भी मिल जाते हैं डिपेंडिंग अपन कि आपके कॉलेज में जहां पर आप हैं वहां फैकल्टी कित दीख रहा है चुकि मुझे दस डिपार्टमेंट जो में दस डिपार्टमेंटस होते हैं लग बग यह कॉलेज two college डिपेंड करता है अलग-अलग भी हो सकता हैं अनके नाम भी अलग-अलग हो सकते हैं लेकिन जो लेकिन नॉरमलिक छोना जयाता है वो मैंने नोट किया है त कहीं कोई बच्चे बत्तिमीजी तो नहीं कर रहे हैं तोड़ फोड़ तो नहीं हो रहा है ताइम टेबल इंचार्ज बनेंगे जो कि टाइम टेबल बनाएंगे और इंटर डिसिप्लिनरी भी बनाना पड़ेगा मतलब इंटर ब्रांचेज में आपको जाके आप सीविल के हैं फिर मेकेनिकल का फिरेटकल के जो कॉमन सब्जेक्ट हैं उनका भी तैयार करना पड़ेगा कि कैसे बनाया जागी एक ओवरलैपिंग ना हो फिर फरनीचर इंचार् बनाया जाता है इंवारमेंट एंड क्लीन लेंज के लिए जो की पूरे कैमपस के ग्रीन है कि नहीं या कह सकते हैं कि इनवारमेंट पर द्यान देगा और उसके द्यान देगा और स्पोर्ट सर्द को कार्रिकुलर अक्टिविटीज ऐसे पोर्ट का भी एक इंचार्ज होग मुझसे छूट भी गई हो इसके अलामा और भी काम होते हैं लेकिन अब चुकि मैं हर एक डिपार्टमेंट अलग अलग काम इस वीडियो में नहीं बता सकता क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा दोस्तों तो यह समझें कि यह इंचार्ज बनेंगे तो इन इंचार अगर आपके यहां बीटेक कॉलेज है वहां पे बच्चे रह रहे हैं तो होस्तल वार्डन आप बनेंगे और वायज में लगबग फिमेल वार्डन बनती हैं और साथी साथ में डिफरेंट ट्रेनिंग एंड सेमिनार्स होगा वहां पे आपको आना जाना रहेगा प्रिपे कितने प्चों के पास जॉब लग गई जो आपके यहां से पासओट हो गया और जॉब पा गया कितने हायर शडीज में चले ख़ा गया इससे बहुत सारे प्चत्य पे दाते रहे चाह आपको उसके भी रिपोर्ट्स कई बार भेजने पड़ते हैं, यह में नहीं चलते हैं, यह डिपेंट करेगा कि आपके कॉलेज में चल रहा है कि नहीं चल रहा है, और भी बहुत सारे प्रोग्राम होते हैं, जो लेक्चरर या असिस्टेंट प्रोफेसर को टीचिंग के अला अब भी उसको बहुत सारे काम होते हैं, उसका आइडिया मुझे लगता है थोड़ा बहुत बेसिक आइडिया आपको लग गया होगा, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, सेयर करें और चैनल को जरू सब्सक्राइब करें, और थैंक यू वेरी मच पर वाचिंग इस वीडियो